आईटीआर भरने के लिए आइए income tax dot G O V dot in पर, यहाँ आके क्लिक करिए लॉगिन पर। ये लॉगिन रहेगा आपका पैन बेस्ड, पैन एंटर करें, अपना पासवर्ड एंटर करें और कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। यहाँ आपको यही स्क्रीन अपीयर होगी, आपका डैशबोर्ड। यहाँ आइए ई फाइल में Income Tax Return में फाइल Income Tax Return पे क्लिक कर लीजिए। असेसमेंट ईयर करंट ईयर तेईस चौबीस सिलेक्ट करना है, ऑनलाइन ऑप्शन सिलेक्ट करनी है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है, स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक करना है। इंडिविजुअल सिलेक्टेड है, कंटिन्यू कर दीजिए। Now we are choosing I T R one form, और I T R one form कौन भर सकते हैं कौन नहीं वो भी यहाँ पे लिखा है। जिनकी इनकम टोटल इनकम पचास लाख तक है वो I T R one form भर सकते हैं। पर अगर कोई सैलरीड पर्सन ऐसा है जो शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, एफ एन ओ करते हैं, शेयर्स को सेल करते हैं, तो फिर ये I T R form उनके लिए नहीं है। और अगर आप किसी कंपनी में डायरेक्टर हैं तो भी आपके लिए फॉर्म नहीं है, या फिर आपका TDS कटा है कैश विड्रॉल पे तो भी ये फॉर्म आप यूज़ नहीं करेंगे। हम क्लिक करते हैं proceed with I T R one. Let's get started. क्यों भर रहे हैं I T R? Generally taxable income is more than exemption limit, यही ऑप्शन होते हैं, अदरवाइज आप इनमें से भी कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपके सामने मैसेज आ रहा है कि इस आईटीआर फॉर्म में बहुत सारा डेटा प्रीफिल्ड है। तो प्रीफिल्ड डेटा का मतलब ये नहीं है कि आप उसे एडिट नहीं कर सकते, बस आप इसे ओके करिए और आपके सामने देखिए ये स्टेप्स हैं आपकी आईटीआर फाइलिंग के। पहला स्टेप वैलिडेट रिटर्न तक पहुंचना, उसके लिए ये पांच स्टेप फॉलो करने हैं। वैलिडेट रिटर्न के बाद कंफर्म करना है रिटर्न की summary, then verify and submit, बस इतना ही प्रोसेस है। सबसे पहले आपको पहला टैब दिख रहा है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इसमें आधी से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ऑटोफिल होती है और एडिटेबल भी होती है। तो ऊपर आएगा आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन में डेटा, एड्रेस वगैरह, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपका नाम, आप चाहें तो उसे एडिट भी कर सकते हैं। अब हमें सिलेक्ट करना है नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट। आप central government, state government, public sector undertaking के एम्प्लॉय हैं। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं हैं तो आपके लिए ऑप्शन है अदर्स, और अगर आप पेंशनर हैं तो भी आप ये आईटीआर भर सकते हैं, तो आप पेंशनर्स में से भी अलग अलग बाइफर्केशन बताएंगे। और अगर आप अदर इनकम वगैरह की वजह से, वजह से ये आईटीआर भरें तो आप नोट एप्लीकेबल भी क्लिक कर सकते हैं अगर आपने सैलरी इनकम नहीं दिखानी है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय हैं तो अदर्स पे क्लिक कर लें। फाइलिंग का सेक्शन 31 जुलाई तक सेक्शन वन थर्टी नाइन वन ही एक्टिव रहेगा। देन नीचे आ जाइए, आपको बताना है कि आप ओल्ड रिजीम चूज़ करना चाहते हैं या न्यू रिजीम। तो हम सिलेक्ट कर रहे हैं नो, बट अगर आप नए रिजीम में जाना चाहते हैं तो बस येस सिलेक्ट कर लीजिएगा। बैंक डिटेल, यहाँ पे एक बैंक डिटेल मिनिमम ऐड होना ज़रूरी है, एक से ज़्यादा भी ऐड हो सकते हैं। एक बैंक अकाउंट आपका वैलिडेट भी होना ज़रूरी है और उसी में आप सिलेक्ट फॉर refund क्लिक कर दें। देन आपको क्लिक करना है कंफर्म पे। Now moving on to the next tab, अब हमें इनकम अपनी दिखानी है आईटीआर में। तो आपके पास आपका form 16 तैयार रखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे form 16 ओपन कर रखा है। अब हम form 16 के थ्रू सैलरी की सारी डिटेल डाल देंगे। साथ ही इसी इसी टैब में हमें हाउसिंग लोन डालने की भी ऑप्शन आएगी, तो हाउसिंग लोन सर्टिफिकेट भी हमने यहाँ पे ओपन कर रखा है, जिसमें प्रिंसिपल कंपोनेंट भी दिखाया हुआ है और इंटरेस्ट कंपोनेंट भी। प्रिंसिपल की डिडक्शन मिल जाएगी सेक्शन एटी सी में और इंटरेस्ट की डिडक्शन दो लाख तक की मिल जाएगी हमें फ्रॉम House property के सेक्शन में।
और ये है हमारा फॉर्म 16। बिल्कुल सेम ऐसे ही सारी डिटेल आपको आईटीआर में भी भरने के लिए अवेलेबल होती है। तो हम इसी के साथ फटाफट फाइल करेंगे। ग्रोस टोटल इनकम पे क्लिक करते ही ये पेज आपके सामने आ गया। यहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिख रहे हैं, घबराना नहीं है, इनको स्किप कर देना है और येस कर देना है। वैसे तो ITR 1 फॉर्म बहुत ही सिंपल है, पर अगर आपको लगे कि हमसे ये फाइल नहीं होता, ना ही हमारे पास टाइम है, ना ही इतनी नॉलेज है, तो आप लीगल सहायक डॉट कॉम की पेड सर्विसेज ले सकते हैं। इनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दे दी है। और अगर आप लर्निंग में इंटरेस्टेड हैं, आप चाहते हैं आप अपनी ही नहीं औरों की भी आईटीआर भरे, तो एडवांस लर्निंग के लिए हमारा कोर्स लीजिए, जैसा कि आपको डिटेल स्क्रीन पर दिख रही है। आप visit करें स्टडीवरी डॉट कॉम को। तो income from salary एंटर करने के लिए यहाँ क्लिक करें एडिट के टैब पर। अब यहाँ पर आपको देखिए सैलरी डालनी है as per section 17(1), 17(2) and 17(3), but इस सैलरी का आपके AIS and 26AS से मैच होना ज़रूरी है। तो आपको सबसे पहले, अ, ई फाइल में आके Income Tax Return में आके व्यू फॉर्म 26AS पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक आपको मैसेज दिख रहा है, कंफर्म कर देना है। आप आगे दूसरे पेज पर I agree करके प्रोसीड कर दीजिए और व्यू टैक्स क्रेडिट फॉर्म पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे आपको असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करना है जो है 23-24। देन आपको क्लिक करना है HTML पे और यहाँ पे व्यू एंड डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। नीचे स्क्रॉल करिए, आपका TDS कटा होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। तो आपको मेक श्योर करना है किसी ने भी आपका TDS काटा है तो 26AS अपना ज़रूर चेक करें। और इसके साथ ही आपको एक डॉक्यूमेंट और चेक करना है, सर्विसेज में आकर एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट, यहाँ पे मैसेज आएगा प्रोसीड कर दे। यहाँ पर ऑप्शन आएगी ये वाली टैब AIS, इस पर क्लिक करते ही आपको अब क्लिक करना है। अब इस स्टेटमेंट में नीचे आ जाती हैं आपकी सारी इन्फॉर्मेशन, TDS TCS कटा है, SFT transaction, payment of tax, demand and refund and other information. तो अब आपके AIS में हर तरह की इनकम रिपोर्ट करी जाती है, आप कोई भी इनकम गवर्नमेंट से कंसील नहीं कर सकते हैं। तो ये दोनों डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद आपको इंश्योर करना है कि जो भी आपका यहाँ पे प्रीफिल्ड डेटा है इस केस में नहीं आ रहा है, कई बार नहीं भी आता प्रीफिल्ड डेटा, तो जितना भी डेटा आपका प्रीफिल्ड आ रहा है उतना ही आपके AIS में दिखे, उतना ही आपके form 16 में दिखे। अगर मिसमैच है, मान लीजिए आपके फॉर्म 16 में तो इनकम ज़्यादा दिख रही है और AIS में कम दिख रही है, तो आपने अपने फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग भर लेना है। पर उल्टा सिनेरियो भी हो सकता है, फॉर्म 16 में आपकी सैलरी कम दिख रही है, AIS में ज़्यादा दिख रही है, तो फटाफट अपने एम्प्लॉयर से कॉन्टैक्ट करें कि ऐसा क्यों है। और अगर कोई जेन्युइन रीज़न है तो फिर AIS से मैच कराकर ही आपको इनकम यहाँ पे रिपोर्ट करनी है, अदरवाइज़ आपके पास नोटिस आ जाएगा। और अगर आपके पास फॉर्म 16 नहीं है, बहुत सारे पर्सन ऐसे भी होते हैं जिनकी सैलरी कम होती है और उनको फॉर्म 16 नहीं मिलता, तो बस अपनी सैलरी का टोटल करिए। जैसे मान लीजिए बीस हज़ार रुपये महीना आपको सैलरी मिलती है और आपने पूरे 12 महीने काम किया है, तो 12 इंटू ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि टू लाख फोर्टी थाउजेंड पूरा का पूरा आप यहाँ पर रिपोर्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आप पेंशनर हैं, आपको फॉर्म 16 नहीं मिलता, तो अपने पूरे साल की पेंशन का टोटल करिए। साल कौन सा है, एक अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 इस ड्यूरेशन में जितनी भी इनकम आपने अर्न करी है वो देखनी है आपको। तो जितनी भी सैलरी या पेंशन आपने अर्न करी है पूरे साल में वो फिर आप सेक्शन 17(1 में दिखा देना। पर अगर आपके पास फॉर्म 16 है तो फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग ही दिखाना है। जैसे 16 से अमाउंट ले रही हूँ, salary as per section 17(1 है four lakh nine thousand five hundred, तो उसको मैं यहाँ पे एंटर कर देती हूँ। देन सेक्शन 17(2 की सैलरी अगर दी है फॉर्म 16 में तो डालिए, अदरवाइज इसे नील करके, अगर नहीं है तो ज़ीरो कर दें। अगर 17(3 की सैलरी भी दी है तो उसे डालिए, अदरवाइज ज़ीरो कर दें। देन नीचे आइए, अब यहाँ पे एक और रिलीफ हमारी आई 89 है, इसे छोड़ दें, ये सभी पर एप्लीकेबल नहीं है। देन हमें यहाँ पे एग्जाम अलाउंसेज एंटर करने हैं। पूरी लिस्ट दी है एग्जाम अलाउंसेज की, डिटेल में मैंने इनको कवर कर दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मेरे पास बहुत ज़्यादा कॉल्स आती हैं आर्मी पर्सनस की कि हमारे यहाँ तो अलाउंसेज हैं, हमारा फिर भी TDS कट जाता है तो उसका रिफंड कैसे ले। देखिए हर तरह का अलाउंस आपका कवर करा जाता है आपके फॉर्म 16 में। तो फॉर्म 16 में जो चीज़ें दी हैं उसके अकॉर्डिंग अलाउंस वगैरह डाल के आप अपनी आईटीआर भरिए, पर गलत रिफंड क्लेम मत करना, मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगी। बहुत सारे पर्सन गलत अलाउंसेज या डिडक्शंस डाल के रिफंड क्लेम करने की कोशिश करते हैं, which is a very wrong practice. तो ज़्यादातर लोगों के केस में एचआरए होता है, एचआरए का सेक्शन है हमारा टेन थर्टीन ए। अगर आपके फॉर्म 16 में सेक्शन टेन थर्टीन ए का एचआरए है तो आप उसे ज़रूर दिखाएं। इस केस में देखिए सेक्शन 10 के जो अलाउंसेज हैं, जैसे कि पहला है ट्रेवल कंसेशन नील है, death cum retirement gratuity nil है, कम्यूटेड वैल्यू पेंशन नील है, cash equivalent leave salary encashment nil है, एचआरए भी नील है, amount of any other allowance section 10 का टेन फोर्टीन वन या टेन फोर्टीन टू का कोई अलाउंस हो सकता है तो वो भी नील है, एनी अदर एक्स अलाउंस। तो आपको कोई अलाउंस दिख रहा है फॉर्म 16 में तो आप यहाँ से सिलेक्ट करके डाल दें। इस केस में नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूँ, मैंने इसे हटा दिया है। आपने पर अपने अलाउंसेज अगर दिख रहे हैं तो यहाँ एग्जाम्प्ट अलाउंस में ज़रूर दिखाने हैं, पूरा डिटेल है, यहाँ ड्रॉप डाउन लिस्ट दी है पूरी, हर तरह का अलाउंस आपको मिल जाएगा। ये नाम लिस्ट में कवर नहीं है, कुछ अलाउंसेज हमारे सेक्शन टेन फोर्टीन वन में कवर हो जाते हैं। ये ऐसे अलाउंसेज या बेनिफिट होते हैं जो स्पेसिफिकली दिए जाते हैं to meet expenses wholly and exclusively for in performance of duty on of office, और जो other than duty personal expenditures के लिए दिए जाते हैं वो सेक्शन टेन फोर्टीन टू के अलाउंसेज होते हैं। तो मैक्सिमम एक्सपेंसेस आपके अलाउंसेज इन दोनों में ही कवर हो जाते हैं। अगर नहीं कवर हो रहे तो आप एनी अदर सिलेक्ट करके भी अपने अलाउंसेज डाल सकते हैं। बस नीचे डिडक्शन, स्टैंडर्ड डिडक्शन अपने आप यहाँ पे फिल हो जाती है, आपको खुद फिल नहीं करनी। एंटरटेनमेंट अलाउंस गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के केस में एक्टिव होता है, अगर है तो आप डाल देना। प्रोफेशनल टैक्स अगर आपका फॉर्म 16 में है, जैसे इस केस में 1400 का टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट है, तो नाम अलग है, दो तीन तरह से लिखा जा सकता है, प्रोफेशनल टैक्स या टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट। ये है सेक्शन 16(3 की डिडक्शन जो आपको सेक्शन यहाँ पर डालने, सेक्शन 16(3 सेक्शन से भी मैच कर सकते हैं अगर कहीं भी कंफ्यूजन आ जाए तो। यहाँ पे हम डाल देंगे प्रोफेशनल टैक्स।
बस अब आपको अपनी income chargeable under the head salary अपने फॉर्म 16 से मैच कर लेनी है। जैसे यहाँ पर three fifty eight one hundred, three fifty eight one hundred और अपने AIS और 26AS में भी चेक कर लेना क्या इतनी ही सैलरी रिपोर्ट हुई है या नहीं जितनी की फॉर्म 16 में आ रही है। मिसमैच है तो अपने एम्प्लॉयर से आप बात कर सकते हैं। बस इसे सेव कर दें। सेव होते ही आपकी सैलरी डिटेल्स यहाँ पर एंटर हो गई हैं। अब हम भरेंगे House property की डिटेल्स और जो भी इनकम आपके लिए रिलेवेंट ना हो आप उस टैब को छोड़ सकते हैं। मैं तो सभी टैब्स यहाँ पर डिस्कस करूँगी क्योंकि मैं सभी के लिए रिलेवेंट वीडियो बना रही हूँ। टाइप ऑफ House property आपको सिलेक्ट करना है, आप खुद उसी घर में रहते हो जिसका लोन लिया है तो सेल्फ ऑक्यूपाइड सिलेक्ट कर लें। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गई है interest payable on borrowed capital. यहाँ पे 2 लाख तक का ही हाउसिंग लोन इंटरेस्ट डालने की ऑप्शन होती है। इस केस में इंटरेस्ट पे करा गया है five lakh sixty two thousand eight hundred eighty three, but deduction मिलेगी सिर्फ 2 लाख की। और इनके एम्प्लॉयर ने इसे कंसीडर नहीं किया फॉर्म 16 में क्योंकि इन्होंने उसे डिटेल नहीं दी थी। पर अगर आपके पास प्रूफ है अवेलेबल तो आप ये डिडक्शन अपने आप भी क्लेम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी डिडक्शन एम्प्लॉयर से हट के क्लेम कर रहे हो तो मेक श्योर आपके पास उसका प्रूफ अवेलेबल हो, किसी भी नोटिस के केस में आप सर्व कर सकते हैं। सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में ऐसे डालना है आपको, अगर आपकी प्रॉपर्टी लेट आउट है तो आप लेट आउट के केस में रेंट की इनकम भी दिखाएंगे यहाँ पर। मान लो आपने दस हज़ार रुपये महीने पे अपनी प्रॉपर्टी किराए पे दे रखी है तो आप 1,20,000 का जैसे ही रेंट दिखाएंगे 30% की डिडक्शन अपने आप यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगी। और अगर इसी प्रॉपर्टी पे आपने लोन भी ले रखा है तो मान लीजिए उसका इंटरेस्ट आपने 2 लाख पे किया है तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग ये डिडक्शन आपको यहाँ पर कवर करके देगा। नीचे वार्निंग्स आती हैं, आप इनको एक बार पढ़ सकते हैं और इस तरह से आपको अपना हाउसिंग लोन डिटेल एंटर करना है। डीम लेट आउट इस केस में एक्टिव ही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक ही House property के केस में डिटेल डालने की ऑप्शन होती है ITR 1 में। एक से ज़्यादा House property आपकी है तो फिर आप इस आईटीआर फॉर्म को यूज़ ही नहीं कर सकते। बस अपना डेटा सेव कर लें। जैसे मैं यहाँ सेल्फ ऑक्यूपाइड का इंटरेस्ट दिखा देती हूँ 2 लाख और इसे सेव कर देती हूँ। तो अब आपको हाउसिंग लोन इंटरेस्ट डालना आ गया, सैलरी डालनी आ गई। अब हम डालेंगे income from other sources. Other sources मतलब मेन सोर्स के अलावा भी कुछ छोटी मोटी इनकम आप अर्न कर लेते हैं। ऐड डिटेल पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन बेस आ रहा है, आप चाहे तो क्वेश्चन बेस भी डाल सकते हैं। क्वेश्चन बेस अदर इनकम को डालना ईजी होता है। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है क्या आपको इंटरेस्ट मिला है आपके सेविंग बैंक अकाउंट में? ऑफ कोर्स सभी को मिलता है, चाहे वो 2 रुपये हो 4 रुपये हो। येस, क्वार्टरली इंटरेस्ट आता है आपके हर एक सेविंग बैंक अकाउंट में। तो सारे बैंक स्टेटमेंट निकाल लो अपनी फर्स्ट अप्रैल 22 से 31 मार्च 23 की, उन सब का टोटल करो, यहाँ पे येस क्लिक करो और अपना इंटरेस्ट डाल दो। जैसे कि मैं इस केस में इंटरेस्ट दिखा रही हूँ 789। क्या आपने कोई डिपॉजिट कराया है बैंक, पोस्ट ऑफिस एक्सेट्रा में, यानी एफडी वगैरह करा रखी है उसका इंटरेस्ट मिला है तो येस करके अमाउंट डाल दो, नहीं मिला है तो नो रहने दो। कोई आपको income tax refund मिला था प्रीवियस ईयर्स में, उस पर भी आपको क्या मिलता है इंटरेस्ट, तो अगर वो इंटरेस्ट है तो येस करके डाल दो।
कोई आपने इंटरेस्ट अक्रू किया है contribution to provident fund to the extent taxable, section 10-11 में प्रोविडेंट फंड के कंट्रीब्यूशन पे इंटरेस्ट को टैक्सेबल किया गया। इसकी डिटेल वीडियो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी डाल रखी है, यहाँ मैंने आई बटन पे लिंक कर दी है। तो ये चार हेड उसी से रिलेटेड है। नेक्स्ट है do you have any family pension income, तो फैमिली पेंशन आपको मिलती है तो येस करके आप यहाँ दिखा सकते हैं। कोई और आप इनकम दिखाना चाहें, जैसे मान लीजिए आप छोटी मोटी कोई और अदर इनकम अर्न करते हैं तो आप यहाँ पे लिख डाल सकते हैं। जैसे मान लो इस केस में बीस हज़ार की है और आपको बताना पड़ेगा किस तरह की इनकम है, तो आप जो भी आपकी इनकम है वो आप बता सकते हैं। कोई डिविडेंड इनकम है आपकी तो येस करके डालते हैं। अब आप कहेंगे यहाँ पे डिविडेंड इनकम दिखाने की ऑप्शन क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ तो शेयर्स की इनकम हम दिखा ही नहीं सकते। कई बार क्या होता है, मान लीजिए आप सैलरीड पर्सन हैं, आपने कभी किसी कंपनी के शेयर्स परचेज करे, जैसे रिलायंस के शेयर आपको बहुत ही अच्छे लग रहे थे, आपने डीमैट अकाउंट खुलवाया, रिलायंस के कुछ शेयर्स परचेज करके छोड़ दिए, कुछ भी नहीं किया आगे, उसको सेल वगैरह नहीं किया, नहीं आप ट्रेडिंग करते हो, बट हो सकता है रिलायंस आपको हर साल डिविडेंड देता हो, तो वो डिविडेंड आपने ब्रेकअप के हिसाब से यानी पीरियड के हिसाब से यहाँ पे एंटर कर देना है, और अगर नहीं मिलता तो नो कर देना है। तो क्लियर हो गया क्यों यहाँ पे डिविडेंड इनकम आ रही है। और फिर अब आपने जो भी इनकम दिखाई है उसको दिखा के कंटिन्यू कर दें। स्किप क्वेश्चन करके भी आप इस इनकम को दिखा सकते हो, ड्रॉप डाउन लिस्ट में ये ऑप्शन आ जाती है। मैं कर रही हूँ कंटिन्यू। अदर इनकम को क्वेश्चन बेस्ड डालना ईजी होता है, तो जिस तरीके से ईजी होता है मैं आपको वही तरीका बता रही हूँ। बस अब हमने सारी इनकम एंटर कर दी। एक चीज़ और है यहाँ पर एग्जाम्प्ट इनकम। अगर आपको किसी भी तरह की एग्जाम्प्ट इनकम मिली है, जैसे कि आपकी कोई एल आई सी पॉलिसी मैच्योर हुई है, सेक्शन टेन टेन डी में वो कवर हो जाती है अगर एग्जाम्प्ट है तो। अगर आपके बैंक अकाउंट में कोई मेजर अमाउंट आया है और वो इनकम एग्जाम्प्ट है तो यहाँ पे रिपोर्ट करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पे पूरी लिस्ट दी है एग्जाम्प्ट इनकम की, अगर है तो यहाँ पे ज़रूर दिखाएं, नहीं है तो इसे आप छोड़ दीजिए। बस आपकी इनकम की सारी डिटेल्स आपने एंटर कर ली है। तो हमने दो स्टेप पूरे कर लिए, पर्सनल इन्फॉर्मेशन और ग्रॉस टोटल इनकम। अब हम डालेंगे डिडक्शंस, और ये डिडक्शंस आपको कौन से रिजीम में मिलती है? ओल्ड रिजीम में। नए रिजीम में बस एक ही डिडक्शन अलाउड है दो हज़ार बाईस तेईस के लिए, eighty double C D two contribution by employer, otherwise कोई भी डिडक्शन अवेलेबल नहीं है। तो हम यहाँ पे इनकम को कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करते ही ग्रॉस टोटल इनकम का टैब एक्टिव हो गया और बाहर आपका इनकम टोटल भी आ रहा है। अब आपको डालनी है अपनी डिडक्शन। डिडक्शंस भी हमारे को क्वेश्चन बेस्ड डालना इजी होता है। पहले पूछा जा रहा है कि क्या आपने कोई डोनेशन करी है, अगर करी है तो येस कर दें, तो फिर आपको एटीजी का शेड्यूल भरना पड़ेगा। कोरोना टाइम में बहुत सारे पर्सन्स ने पीएम रिलीफ केयर में पैसे डाले थे, उन्होंने तब एटीजी सेक्शन में ये डोनेशन क्लेम करी थी, जिससे उनको टैक्स बेनिफिट हो गया था। नहीं करी है तो नो कर दें। अगर आपने कोई डोनेशन साइंटिफिक रिसर्च के लिए करी है तो येस कर दें, फिर इसके लिए भी शेड्यूल है, नहीं तो नो कर दें। मैं यहाँ पे डिटेल में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हर तरह के पर्सन हमारे वीडियो देखते हैं, ना जाने किसने किस तरह की सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट करी होगी, इसीलिए हमें ये बताना पड़ता है। बट अगर आपके लिए रिलेवेंट नहीं है तो आप फटाफट स्किप कर दीजिए।
देन सबसे मेजरली जो सेक्शन यूज़ किया जाता है वो सेक्शन 80C है। इसमें डेढ़ लाख तक की डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हो। जैसे इस केस में फॉर्म 16 में ही इनकी डिडक्शंस दी हैं, इन्होंने कोई भी डिडक्शन नहीं ली है, तो क्योंकि इनकी सैलरी भी बहुत ज़्यादा नहीं है और उन्होंने कोई सेविंग्स नहीं करी है तो उनके केस में तो ज़ीरो है। बट अगर आपकी कोई ट्यूशन फीस है, एल आई सी है, ए टी सी में आपने प्रिंसिपल जैसे पे किया, अभी इस केस में इन्होंने प्रिंसिपल पे किया हुआ है which is eligible in section eighty C, तो हम यहाँ पर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का इनका डिडक्शन दिखा सकते हैं मैक्सिमम। वैसे तो 181 पे किया हुआ इन्होंने प्रिंसिपल, मैक्सिमम लिमिट यही है। आपके एम्प्लॉयर ने आपका कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम का जमा कराया तो एटी सी सी डी टू में आ जाएगा। यही डिडक्शन है जो न्यू रिजीम में भी अवेलेबल है। अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है अपना या अपने पेरेंट्स का, या फिर आप प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कराते हैं तो सेक्शन एटी डी को भरना मत भूल। अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस कराया है तो येस कर दे। मैं आपको ये शेड्यूल दिखाऊंगी इसलिए मैं येस कर रही हूँ। एटी ई, अगर आपने कोई एजुकेशन लोन लिया है तो उसका इंटरेस्ट आपको एटी ई में एलिजिबल होता है। और जितना भी बैंक इंटरेस्ट आपने दिखाया अदर इनकम में दस हज़ार रुपये तक की डिडक्शन एटी टी टी ए में मिलती है। और सीनियर सिटीजन आप, आप हैं तो आपको bank interest plus other deposits के इंटरेस्ट की पचास हज़ार तक की डिडक्शन मिलती है। और यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द एज ही ये सेक्शन एनेबल होता है, तो हम ये भी डालेंगे, इसलिए हमने इसे भी टिक कर लिया। कोई और डिडक्शन लेनी है येस कर दे, क्योंकि अभी और भी डिडक्शन हो सकती है, जैसे एटी ट्रिपल सी की pension payment in respect of pension fund, contribution to pension scheme of central government आपने खुद करा है eighty C C D one में, eighty C C D one B में एन पी एस कॉन्ट्रीब्यूशन जो कोई भी पर्सन कर सकता है। आपका कोई डिपेंडेंट पर्सन आप पे है जिसकी मेंटेनेंस पे आप खर्चा करते हो मेडिकल ट्रीटमेंट के, वो डिडक्शन एटी डबल डी में अलाउड होती है। स्पेसिफाइड डिसीज़ पे कोई खर्चा करा है तो एटी डबल डी बी में डिडक्शन मिलती है। रेजिडेंशियल House property पे कोई इंटरेस्ट लिया है एटी डबल ई, ये सेक्शंस अलग हैं आपके House property से, ये कुछ पर्टिकुलर ईयर्स में ही लोन लेने पर आए थे, एटी डबल ई भी और एटी डबल ई ए भी। इलेक्ट्रिक व्हीकल लिया है आपने, उस पर लोन लिया है तो उसके इंटरेस्ट की डिडक्शन eighty double E B section में मिलती है। आजकल बहुत सारे लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। डोनेशन पॉलिटिकल पार्टी को करी है तो एटी जी जी सी, और अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो एटी यू में इसकी डिडक्शन ले सकते हैं। बस अब हमने तो जो डिडक्शंस लेनी थी वो हमने कर दी है क्लिक, और अब हम क्लिक कर रहे हैं कंटिन्यू। तो अब जो डिडक्शंस हमने डाली थी वो हमें यहाँ दिखने लगी हैं। एटीसी की डिडक्शन दिख रही है और जिनके लिए शेड्यूल भरने हैं वो शेड्यूल हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। एटी डी का शेड्यूल मैं आपको दिखाऊंगी। एटी जी कोई डोनेशंस आपने करी है तो पूरी डिटेल डोनेशन की जाती है, तो अगर कहीं पे डोनेशन करी है तो उनसे रिसीट जरूर ले लें, क्योंकि आपको उनका पैन, नाम, एड्रेस और अमाउंट पूरा डालना पड़ेगा। और ये भी पूछ लें कि क्या वो हंड्रेड परसेंट वाले सेक्शन में कवर है या फिफ्टी परसेंट के एलिजिबिलिटी में कवर है। Then A T T T A, तो हम ये दो अभी शेड्यूल्स डिस्कस करेंगे। ए टी डी पे मैं क्लिक करती हूँ तो सबसे पहले पूछा जा रहा है कि अगर आप इंडिविजुअल हैं, whether you and any of your family member is a senior citizen, क्योंकि सीनियर सिटीज़न के लिए सेक्शन एटी डी में लिमिट पचास हज़ार की है, अदर देन सीनियर सिटीज़न के लिए पच्चीस हज़ार की है। तो पहला क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि आप सीनियर सिटीज़न हैं या आपका कोई फैमिली मेम्बर सीनियर सिटीज़न है जैसे आपकी स्पाउस, तो आप येस करें, अदरवाइज नो कर दें। क्लेम ही नहीं कर रहे तो नोट क्लेमिंग कर दीजिएगा। तो यहाँ पर नहीं है कोई सीनियर सिटीज़न, क्योंकि अदर देन सीनियर सिटीज़न की आईटीआर है, तो हेल्थ इंश्योरेंस में आप कितना बीस हज़ार में डाल देती हूँ, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में पाँच हज़ार डाल देती हूँ, मैक्सिमम पच्चीस हज़ार की यहाँ पर आपको डिडक्शन मिलती है, इससे ज़्यादा की मिलेगी भी नहीं। मान लो मैं यहाँ पे तीस हज़ार एंटर कर देती हूँ तो भी ऊपर देखिए डिडक्शन मुझे एलिजिबल पच्चीस हज़ार ही मिल रही है, ठीक है। और अगर आप सीनियर सिटीज़न होते तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलती डिटेल डालने की। अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीज़न हैं तो येस करके आप इसी तरह से उनकी डिडक्शन भी क्लेम कर सकते हैं। अगर नहीं है तो नो करके डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं, या फिर पेरेंट्स के लिए कर ही नहीं रहे तो नोट क्लेमिंग फॉर पेरेंट्स पे सिलेक्ट कर देना, ठीक है। और इसको ऐड करके सेव कर लेना। अब डालते हैं A T double T A, जितना भी आपने इंटरेस्ट दिखाया वो या दस हज़ार, विच एवर इज़ लोअर की डिडक्शन मिलेगी। और हमेशा आपको ये वार्निंग देगा कि आपके एम्प्लॉयर ने इसे नहीं दिखाया, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। बस अब आप इसे ऐड कर दें और बस अब आपकी सारी डिडक्शंस यहाँ पे एंटर हो गई। टोटल डिडक्शंस भी दिखा रहा है ये, और शो डिटेल करके आप यहीं पर डिटेल भी देख सकते हैं कौन कौन सी डिडक्शंस आपने एंटर करी हैं और आप कंफर्म कर। तो अब आपने डिडक्शंस भी एंटर कर ली। Now now very important, taxes paid. आपका किसी ने TDS काटा है या आपने खुद टैक्स जमा कराया है तो मेक श्योर वो इस शीट के अंदर ज़रूर आना। तो अगर आपका सैलरी का TDS होगा, जैसे ही आप शो डिटेल पे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पर आपको शो होने लगेगा। अदर देन सैलरी का TDS आप शो डिटेल करेंगे तो यहाँ पर दिखेगा। टीसीएस कटा होगा तो यहाँ दिखेगा। और अगर आपने खुद टैक्स जमा कराया है, मेक श्योर शो डिटेल पे क्लिक करके ऐड अनदर पे क्लिक कर ले और यहाँ पर चालान पे से बीएसआर कोड, चालान का नंबर, डेट ऑफ डिपॉजिट और अमाउंट डालना बिल्कुल मत भूलें। मान लीजिए ये आईटीआर आप भरने बैठे हो और साथ साथ भरते ही पता चला टैक्स बन रहा है, जो एक्चुअल है आपको भरना ही पड़ेगा, तो टैक्स भरने के बाद यहाँ पर डिटेल एंटर करना बिल्कुल मत भूलना, अदरवाइज वो आपको फिर से टैक्स लाइबिलिटी दिखाता रहे। इस केस में मैं इस कोई टैक्स नहीं है कंफर्म कर देती हूँ। कंफर्म मैंने कर दिया। Now last step, total tax liability. ये सारा काम ये सिस्टम अपने आप करता है। इस शीट में कोई भी काम आपको नहीं करना है, बस वेरीफाई करना है। आपको हर चीज़ यहाँ पर वेरीफाई करनी है अपनी टैक्स लाइबिलिटी। यहाँ पे आपकी सारी इनकम दिखेगी, ग्रोस टोटल इनकम, डिडक्शंस और टोटल इनकम। फिर उसके हिसाब से जो भी टैक्स कंप्यूट होगा सारा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। कोई इंटरेस्ट या फीस लगा होगा उनका टोटल यहाँ पे सारी चीज़ें दिखेंगी। बस आपको चेक करना है अच्छे से और क्लिक कर देना है आगे कंफर्म पे। तो आप देखिए आपने सारी टैब्स पे एक्शन ले लिया है। बस अब आप इसको प्रोसीड प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे एक मैसेज दिखेगा, you need to make payment और you have a refund. तो ये ज़रूर आपको तीन चार बार पढ़ना है। जब तक यहाँ पे पेमेंट का अमाउंट ज़ीरो ना हो जाए तब तक आपने कोई गलती करी, या फिर यहाँ पर refund जितना आ रहा है उतना ही ना दिखे तब तक आपने मान लीजिए कोई गलती करी। और अगर आपको लगे कि यहाँ पे जो फिगर आ रही है refund की बिल्कुल करेक्ट है, that means आपने सही डिटेल्स भरी, अमाउंट दिख रहा है यहाँ पे पेएबल, तो पहले उसे पे करें। यहाँ पे आपको ऑप्शन यहीं से मिल जाएगी टैक्स पे करने की ना, इसी पेज से अगर आपका टैक्स बन रहा होगा तो पहले उसे पे करें, फिर डिटेल्स को ऐड करें और फिर सारी चीज़ें ऐड चेक करने के बाद प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक कर लें। प्रीव्यू करते ही आपको आपकी डिटेल्स दिखेंगे, आपको इस चेक बॉक्स पे टिक कर लेना है। प्रोसीड टू प्रीव्यू पे एक बार फिर से क्लिक करेंगे तो पूरा एक्सेल फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। प्रोसीड टू प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो ये पूरा ऊपर एक्सेल फॉर्म दिखेगा, इसे भी एक दो बार चेक कर लेना। नीचे ऑप्शन आ जाएगी प्रोसीड टू वैलिडेशन। अब ये सिस्टम वैलिडेट करेगा जितना भी डेटा आपने भरा है, ये देखिएगा कोई एरर, तो आपकी कोई एरर होगी तो नीचे यहाँ रेड कलर में दिखाई देने लगेगी, नहीं होगी तो ऐसा ही ग्रीन टिक होके वैलिडेशन सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। बस दैट मीन्स आपने सारे स्टेप कंप्लीट कर लिए जो आपके ये तीन स्टेप थे, वैलिडेट, कंफर्म एंड वेरीफाई। अब आपको करना है ई वेरिफिकेशन। या तो आईटीआर को ई वेरीफाई करें या फिर ई वेरीफाई लेटर पे क्लिक करके अपनी एक्नॉलेजमेंट को सेंड कर दें income tax के एड्रेस पे। एक्नॉलेजमेंट पे ही एड्रेस दिया होता है, पर 30 दिन के अंदर आपको ये काम करना है। या तो आईटीआर को ई वेरीफाई करना है या फिर सेंड करना है income tax के एड्रेस पे। अदरवाइज आपने जो आईटीआर भरी होती है 30 दिन के बाद वो इनवैलिड हो जाती है। तो प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे क्लिक कर लें। यहाँ क्लिक करते ही ई वेरीफाई नाउ की ऑप्शन आएगी। तो अगर आपका आधार मोबाइल से लिंक है तो दो ही मिनट में ये हो जाएगा। ई वेरीफाई लेटर भी कर सकते हैं, वेरीफाई वाया आईटीआर भी यानी डिपार्टमेंट में भेजकर भी कर सकते हैं। अब टाइम लिमिट थर्टी डेज है, वन ट्वेंटी डेज नहीं है, इसे नोट कर लें। बस कंटिन्यू करना है। अगर आप ई वेरीफाई नाउ कर ई वेरीफाई नाउ करते ही आपको ऑप्शन दिखेंगे, आधार से करना चाहते हो, बैंक अकाउंट के थ्रू करना चाहते हो, एटीएम के थ्रू करना चाहते हो, उन पे से जो भी ऑप्शन अच्छी लगे उस पर क्लिक करके वेरीफाई कर आपके पास मैसेज आ जाएगा, you have successfully filled and verified your return. आप यहीं से डाउनलोड भी कर सकते हैं अपनी रिसिप्ट और गो टू डैशबोर्ड में भी जा सकते हैं।